ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ क्लास आज हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो लेसन रीड कर रहे हैं, उस लेसन का नाम है भर्ती यानी रिक्रूटमेंट। तो हम आज भर्ती लेसन के बारे में पढ़ रहे हैं, जो है लोक प्रशासन में सिविल सेवा कर्मचारियों की भर्ती की ये एक समस्या एक बड़ी महत्वपूर्ण समस्या है। प्रशासन की स्थिरता और कार्य कुशलता इन्हीं कर्मचारियों पर निर्भर करती है। यह कहना गलत नहीं होगा कि यह कर्मचारी प्रशासन रूपी सरकारी भवन के स्तंभ होते हैं। जो ये कर्मचारी हैं वो प्रशासन रूपी प्रशासन रूपी सरकारी भवन के स्तंभ होते हैं। कुशल तथा योग्य कर्मचारियों के बिना अच्छे शासन की कल्पना नहीं की जा सकती। शासन की सफलता अथवा असफलता का कारण कर्मचारी होते हैं। वास्तव में ईमानदार, योग्य, परिश्रमी और कुशल कर्मचारी पाना आसान काम नहीं है, इसलिए सभी देशों के उचित भर्ती की एक समस्या बन चुकी है। भर्ती शक्ति शक्तिशाली लोक सेवा की कुंजी है और जैसे स्टाल का कथन है कि यह संपूर्ण लोक कर्मचारियों के ढांचे की आधारशिला है। दूषित भर्ती नीति के कारण लोक प्रशासन अयोग्य, निकम्मे तथा बेईमान व्यक्तियों की नियुक्ति हो जाने का सदा डर बना रहता है और प्रशासन अपने लक्ष्य को पूरा नहीं कर पाता। राज कल्याणकारी स्वरूप ने प्रश्न को और भी अधिक महत्वपूर्ण बना दिया है। कौन से प्रश्न को? भर्ती प्रश्न को और भी महत्वपूर्ण बना दिया है। गिलेडन के ने ठीक कहा है कि स्पष्ट रूप से असैनिक सेवाओं का इतिहास को कर्मचारियों की भर्ती का इतिहास कहा जा कहा जा सकता है। भर्ती का प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है कि कर्मचारियों की समस्याओं का केंद्र बिंदु कहा जा सकता है। कर्मचारियों की समस्याओं का केंद्र बिंदु कहा जा सकता है, चाहे वेतनों तथा प्रतिफलों में कितना भी पद अनुकूलन वर्गीकरण क्यों न हो, परंतु योग्य कर्मचारियों के बिना यह सब बेकार है। कर्मचारियों की भर्ती संबंध प्रश्न का सबसे पहला वैज्ञानिक रूप में हल ईसा से पूर्व दूसरी शताब्दी चीन में आरंभ हुआ था। उस समय चीन में कर्मचारियों की योग्यता के आधार पर नियुक्ति की जाती थी। आधुनिक युग में, में आधुनिक युग में पर्शिया सबसे पहला देश है जिसने ठोस भर्ती प्रणाली का विकास किया। भारत में योग्यता के आधार पर अठारह सौ तिरपन में अपनाया गया, जबकि इंग्लैंड में सिद्धांत को अठारह सौ सत्तावन में स्वीकार किया गया था। भर्ती का अर्थ क्या है? साधारण भर्ती तथा परीक्षा में कोई अंतर नहीं किया जाता, दोनों को एक ही चीज समझने की गलती की जाती है, जबकि लोक प्रशासन की शब्दावली में इन दोनों में अंतर है। प्रोफेसर वाइट ने प्रोफेसर वाइट ने इन दोनों के अंतर को अपने शब्दों में इस प्रकार किया, प्रकट किया है। भर्ती शब्द केवल उन विशेष कार्यों से संबंधित है जो योग्य उम्मीदवारों की परीक्षा में आवेदित करने का आकर्षित करते हैं। परीक्षा से मतलब केवल उन बाध्य कार्यों से लगाया जाएगा, उन बाध्य कार्यों से लगाया जाए केवल शिक्षा संबंधी योग्यता अथवा आवेदन पत्र भेजने की एक पद्धति है। नियुक्ति अधिकारी के पास उसकी नियुक्ति के योग्य बनाने की शक्ति है। छांट कह सकते हैं जिसको। इन चार शब्दों में एक दूसरे के घनिष्ठ संबंध है। इन शब्दों में यदि एक को हटा दिया जाए तो भर्ती का काम अधूरा रहता है। क्या है? भर्ती का काम अधूरा रहता है। डॉक्टर एम पी शर्मा के अनुसार भर्ती शब्द का अर्थ किसी पद के योग्य अथवा उपयुक्त परिवार के उम्मीदवारों के रिक्त स्थानों को आकर्षित करना है। के आकर्षित करना। प्रोफेसर वाइट के अनुसार संसद प्राथमिक परीक्षाओं के रिक्त स्थानों एवं पदों के लिए व्यक्तियों को आकर्षित करना ही भर्ती कहलाती है। जैसे Kingsley, doctor Pearson, Marshall Dimock, इन सब की डेफिनेशन आपने अच्छी तरह से याद करनी है। नकारात्मक एक जैसे भर्ती हम पढ़ रहे हैं तो भर्ती के अंदर नकारात्मक और सकारात्मक भर्ती। लोक प्रशासन की जाने वाली भर्तियों को मोटे रूप से दो भागों में बांटा जाता है। एक होता नकारात्मक और एक होता सकारात्मक। भर्ती की नकारात्मक पद्धति का उद्देश्य यह होता है कि सरकारी पदों से अयोग्य एवं चालाक व्यक्तियों को दूर रखा जाए, लोक सेवाओं में पक्षपात और दलगत राजनीति के प्रभाव को मिटाया जाए तथा प्रशासन को जहाँ तक हो हो सके निष्पक्ष एवं कार्यकुशल बनाया जा सके। जिसमें योग्यता पद्धति को कर्मचारियों की भर्ती के लिए अपनाया गया था, उसमें उनका प्रयोग निषेधात्मक तथा लूट खसोट पद्धति में सुधार करने की दृष्टि से अपनाया गया था। इस प्रक्रिया में भर्तीकर्ता कुछ ऐसे नियम बना देते हैं जिसके आधार पर केवल योग्य व्यक्तियों का ही उम्मीदवार बनाने का अवसर प्राप्त हो और चालाक तथा बेईमान व्यक्तियों को लोक सेवाओं से बाहर रखा जा सके। परंतु इस प्रणाली का दोष यह है कि नालायक तथा बेईमान व्यक्तियों को लोक सेवाओं से दूर रखने के प्रयास में जाने अनजाने अनेक योग्य व्यक्ति बाहर रह जाते हैं। इसलिए भर्ती के सकारात्मक उपायों को आजकल लगभग सभी देशों में अपनाया गया है। जो भर्ती का सकारात्मक है उसमें क्या है, उनमें विभिन्न सरकारी पदों के लिए उचित तथा योग्य व्यक्तियों की खोज के प्रयास किए जाएँ। जैसे प्रथम संभावित उम्मीदवारों के विज्ञापनों, पोस्टरों, परिचय पत्र, समाचार पत्र, पत्रिकाओं से सचित्र विज्ञापन तथा सिनेमा द्वारा विज्ञापन आदि को आकर्षित किया जाता है। उन्हें सर्विस में होने वाले लाभों का ज्ञान कराया जाता है, परंतु विधि का प्रयोग तभी किया जाता है जब बड़े भर्ती बड़े पैमाने पर करनी, जैसे युद्ध के समय सेना की भर्ती करना, युद्ध के समय सेना की भर्ती करना। दूसरे महायुद्ध में सेना की भर्ती के लिए एक विशेष विधि को अपनाया गया था। सेकंड, दूसरे प्रदर्शनकारियों के माध्यम से संभावित उम्मीदवारों को आकर्षित किया जाता है। दूसरे महायुद्ध के समय इस प्रकार के प्रदर्शनियाँ लगाई की थी, जिसमें रंगरूटों को मिलने वाले दैनिक भोजन, भत्ते, वर्दी, अन्य वस्त्रों पर सुविधाओं का प्रदर्शन किया गया था। तीसरे जो भर्ती के सकारात्मक महत्वपूर्ण पद्धति है कि उम्मीदवारों को स्रोत स्थल प्रत्यक्ष बातचीत की जाए। उदाहरण के लिए यदि इंजीनियरों, डॉक्टरों, राजनीतिक सेवाओं की भर्ती करनी हो तो भर्ती अधिकारी संस्थाओं के संपर्क स्थापित कर सकते हैं। उन्हें योग्य विद्यार्थियों की एक सूची देने की प्रार्थना कर सकते हैं, जिसके आधार पर वे विद्यार्थियों से बातचीत करके आवेदन पत्र भेजने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। चौथे तथा ऊँचे पदों पर भर्ती के लिए विशेष प्रकार योग्य तथा अनुभव की आवश्यकता होती है। इसलिए उच्च पदों की भर्ती के लिए भर्तीकर्ता अधिकारी उपयुक्त व्यक्तियों के प्रत्यक्ष रूप से संपर्क स्थापित कर सकते हैं और नियुक्ति की शर्तों तय हो जाने के बाद उनसे औपचारिक रूप में आवेदन प्राप्त मांगे जा सकते हैं। भर्ती की सकारात्मक व्यवस्था का सबसे बड़ा लाभ यह है कि योग्य उचित व्यक्तियों को प्रतियोगिता में शामिल होने की अनुमति दी जाए। स्टाल के मतानुसार विधि के मौलिक तत्वों के निम्न तत्व सम्मिलित होने चाहिए। लोक सेवाओं के पदों के लिए रोज़गार बाज़ार की खोज तथा उसका संवर्धन किया जाना चाहिए। भर्ती संबंधी आकर्षक सहायता तथा विज्ञापनों का प्रयोग किया जाना चाहिए। उम्मीदवारों की योग्यता को निश्चित करने के लिए वैज्ञानिक परीक्षण परीक्षणों का प्रयोग किया जाना चाहिए। स्थापन सर्विस में ही सर्विस से ही योग्य उम्मीदवारों को लेना चाहिए। स्थापन यानी प्लेसमेंट कार्य क्रम जिसके द्वारा ठीक व्यक्ति को ठीक कार्य सौंपा जा सके। भर्ती की प्रक्रिया अविच्छिन्न अंग के रूप में प्रशिक्षण का कार्यक्रम। भारत जैसे देश में जहाँ लाखों व्यक्ति बेकार हैं, साधारण यह सोचा जाता है कि भर्ती की सकारात्मक पद्धति जो पद्धति को अपनाने की आवश्यकता नहीं है, अपितु ऐसा विचार ठीक नहीं है। यह ठीक है कि साधारण पदों के लिए बहुत बड़ी संख्या में उम्मीदवार पहुँच जाते हैं, परंतु उच्च पदों के लिए योग्य उम्मीदवारों का मिलना भारत में उतना ही कठिन है जितना अन्य देशों तथा कई बार भर्ती करने वाले अधिकारी पदों के लिए उपयुक्त उम्मीदवारों की पूरी खोज करते हैं और उन्हें ग्रहण करने के लिए सभी प्रकार के लालच दिए जाते हैं। जो भर्ती की समस्याएँ हैं, प्रोफेसर विलोबी के अनुसार कर्मचारियों की भर्ती समस्या, जो निम्नलिखित समस्याएँ हैं, भर्ती का अधिकार किससे प्राप्त होना चाहिए? सरकारी कर्मचारियों को भर्ती कहाँ की कहाँ भर्ती कहाँ से की जाए, भीतर या बाहरी? ये भीतर और बाहरी भर्ती का जो मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, भीतर की भर्ती होती है जब हमें, हम ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं या हम जब जॉब में हैं और जॉब में रहते रहते हमारा जो प्रमोशन होता है वो भीतरी भर्ती कहा जाता है। और जो बाहरी भर्ती होती है उसमें क्या होता है, विज्ञापन आता है, फॉर्म भरा जाता है, उसमें टेस्ट दिया जाता है, इंटरव्यूज वगैरह होते हैं, बाद में सिलेक्शन होता है, तो ये बाहरी भर्ती कहलाती है। भिन्न भिन्न पदों की पूर्ति के लिए क्या योग्यताएँ हों, ये भी उसमें मेंशन होना चाहिए। उम्मीदवारों की योग्यता निर्धारण किस प्रकार किया जा सकता है, जाना चाहिए। परीक्षाओं से व्यक्ति द्वारा, साक्षात्कार द्वारा और योग्यता निर्धारण करने के लिए प्रशासकीय संगठन कैसा होना तो क्या क्या, क्या होना चाहिए।